प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके सामने नौम जमात साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सबक नंबर पाँच, तेज़ाब असास और नमकियात लेकर हाजिर हुई हूँ। आपको मालूम होगा कि कुछ चीज़ों का जायका मीठा, कुछ का कड़वा होता है, जबकि बाज़ अशिया खट्टी और बाज़ तुर्श जायके वाली होती है। लीमू, इमली, सिरका और आंवला जैसी अशिया में मौजूद खट्टापन एक मखसूस मुरक्कब की वजह से होता है। खटास देने वाले इस मुरक्कब को तेज़ाब कहते हैं। तेज़ाब पानी में हल पज़ीर होने के साथ साथ झींझकार भी होते हैं। हैवानात और नबातात में भी मौजूद होते हैं। आइए अब हम असास का मुताला करेंगे। अगर आप खाने का सोडा लें और उसे चखें तो आपको कुछ तल्ख लगता है। ऐसे तल्ख जायका रखने वाली और छूने पर चिकना महसूस होने वाली अशिया मसलन चूने का पानी, खाने का सोडा, कास्टिक सोडा और साबुन वगैरह इन अशिया को असास कहते हैं। गुज़िश्ता जमात में हमने लिटमस जैसे मज़हर के ज़रिए तेज़ाब और असास की शनाख्त के आसान तरीके का मुताला किया। अब हम तेज़ाब और असास से मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। आइए मुरक्कबात के सालमे किस तरह बनते हैं, इस बात का इयादा करेंगे। नीचे दिए गए जदुल का मुशाहिदा कीजिए और मुकम्मल कीजिए। देखिए, इस जदुल में चंद मुरक्कबात के सालमों में H plus तेज़ाबी असली नज़र आता है। ये सब तेज़ाब है। बाज़ मुरक्कबात के सालमों में OH माइनस असासी असलिया दिखाई देता है, जो कि तमाम असासी मुरक्कबात हैं। जिन मुरक्कबात में H plus असासी असलिया और OH माइनस तेज़ाबी असलिया मुख्तलिफ़ है, ऐसी आयनी मुरक्कबात नमकीन होते हैं। अब पिछले जदुल का हिस्सा मुकम्मल कीजिए और इस पर वाज़ेह होता है कि मुरक्कबात की तीन किस्में तेज़ाब, असास और नमकियात होती है।